हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सागर और आप देख रहे हैं All Exams Hub चैनल। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपके लिए एक बार फिर से लेकर आए हैं army public school की वैकेंसी और इस बार एक नहीं दो army public school से वैकेंसी है। Army public school Bikaner and दूसरी जो है वो है army public school Suratgarh. दोनों ही राजस्थान से हैं और यहाँ पर कई सब्जेक्ट्स में टीजीटी और पीजीटी पोस्ट पर यहाँ पर वैकेंसी ओपन हुई है। तो इसके बारे में हम डिटेल में आपको बताएंगे कैसे आपको अप्लाई करना है, क्या लास्ट डेट है, कौन कौन से सब्जेक्ट्स हैं, सब कुछ आपको वीडियो में एंड तक बताएंगे। तो वीडियो में एंड तक बने रहें और दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें इस तरीके की latest teaching, non teaching vacancies और साथ ही PhD Admissions से रिलेटेड वीडियोस को देखते रहने के लिए। तो चलिए बिना देर किए हुए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों ये army public school Bikaner की वेबसाइट है और मैं आपको बता दूं ये दोनों ही वेबसाइट आपको एक साथ में विजिट करनी होगी क्योंकि army public school Bikaner और सूरतगढ़ ने दोनों ने एक साथ ही इस नोटिफिकेशन को रिलीज़ किया है और इसका जो नोटिफिकेशन है वो आपको मिलेगा बीकानेर वाली वेबसाइट पर। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एडवर्टीज़मेंट CSB 2023। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने एडवर्टीज़मेंट आ जाएगा और army public school सूरतगढ़ की वेबसाइट पर जब आप विजिट करेंगे और नीचे यहाँ पे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ये लेटेस्ट है न्यूज़ वाले सेक्शन में आप देख रहे हैं यहाँ पर vacancies for CSB 2023 download to click here. तो यहाँ पर जैसे आप क्लिक करेंगे तब आपके सामने इसका एप्लीकेशन फॉर्म ओपन हो जाएगा। तो इन्होंने कंबाइंड ये लोग वर्क कर रहे हैं। अब हम आपको दिखाते हैं इसका नोटिफिकेशन। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि नेम ऑफ द पोस्ट जो कि हैं aps बीकानेर में आप देख सकते हैं पीजीटी टीजीटी की वैकेंसी है। तो पीजीटी में maths, physics, history, political science, geography and psychology की वैकेंसी है। टीजीटी में इंग्लिश एंड काउंसलर की वैकेंसी है। सूरतगढ़ में यहाँ पर सिर्फ पीजीटी वैकेंसी है जिसमें कि geography, physics, psychology, physical education, chemistry, maths, counsellor, special educator and PTI, इतने सब्जेक्ट में यहाँ पर वैकेंसी अवेलेबल है। और अब मैं आपको बता दूँ यहाँ पर आपको अप्लाई कैसे करना है। सबसे पहले एलिजिबिलिटी देख लेते हैं। दोस्तों एलिजिबिलिटी के लिए आप इनकी वेबसाइट्स पर विजिट कर सकते हैं और बाकी वैसे लोगों को पता होगा आप लोगों को कि army public school में क्या क्वालिफिकेशन मांगी जाती है। जैसे कि आप जानते हैं कि टीजीटी के लिए आपके पास जो है बीएड होना चाहिए और आपके उसी रिस्पेक्टिव सब्जेक्ट में आपने ग्रेजुएशन किया होना चाहिए। साथ ही आपके पास CTET या फिर टीटी का एग्ज़ाम आपका क्लियर होना चाहिए। ये सारी कुछ क्वालिफिकेशंस होती हैं। अब आपको अप्लाई कैसे करना है इसके लिए मैं आपको बता दूँ, यहाँ पर आपको सौ रुपये का डीडी लगाना होगा। ओके, डीडी लगाने के साथ में आपको यहाँ पर इनको बाई पोस्ट भी अपने सभी डॉक्यूमेंट्स को सेंड करना होगा और यहाँ पे ईमेल के थ्रू कुछ भी एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा, इन्होंने बोला हुआ है। एप्लीकेशन फॉर्म आपके सामने आप यहाँ पे देख सकते हैं। एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पे ये आपके सामने दिया हुआ है और यहाँ पे सबसे ऊपर पहले आपको स्कूल का नाम फिल करना होगा जिस स्कूल में आप अप्लाई करना चाह रहे हैं। आप बीकानेर में अप्लाई करना चाह रहे हैं चाहे कि सूरतगढ़ में आप अप्लाई कर रहे हैं। फ़ोटो लगाएंगे, बाकी पूरी डिटेल आप फिल करेंगे। यहाँ पे सब कुछ उन्होंने मेंशन किया हुआ है, कुछ नीचे नीचे इंस्ट्रक्शंस भी दिए हुए हैं। ओके, एंड यहाँ पे लिखा है please download and print application form और यहाँ पे लिखा हुआ है कि जो भी डिटेल्स आप फिल करेंगे वो आप ब्लॉक कैपिटल लेटर्स में जो है वो लिखेंगे, ओके। और आपको एक रिसेंट पासपोर्ट साइज़ यहाँ पे जो है वो प्रिंट करना है and one additional photograph for call letter, आपको एक एक्स्ट्रा फोटोग्राफ भी इसमें रख करके देना होगा। And send by post, no application will be accepted via email, ये मैंने आपको बता दिया। एंड डीडी आपको हंड्रेड रुपीज़ का भेजना है at a bank close to the location of the school, okay. तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, सारी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको बता दी है। और एक चीज़ और इम्पॉर्टेंट है, एलिजिबिलिटी फॉर इंटरव्यू। यहाँ पे उन्होंने बोला हुआ कि वैलिड कंबाइंड स्क्रीनिंग बोर्ड यानी कि CSB score card issued up to 28 February 2022 and candidate holding score card of online screening test यानी कि OST held on fifth and six November 2022, ये आपके पास होना चाहिए। Other qualification as per CBSE norms, CTET, TET is mandatory for TGTs with 60%, okay. Then यहाँ पे the school reservation, the right to fill any और none of the post given above, बाकी सब इन्फॉर्मेशन आपको दी हुई है। टीएडी आपको कोई यहाँ पे प्रोवाइड नहीं किया जाएगा, ओके। तो जो भी लोग इंटरेस्टेड हैं वहाँ पे अप्लाई करें। और इसी तरीके की teaching vacancies, non teaching vacancies और PhD Admissions और साथ ही कुछ Educational News जो हम अपने वीडियोस के माध्यम से आपको बताते हैं उसको देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड जय हिंद।